आज चोथे एपिसोड में अध्या एक के इसलोक नम्मर चार पांच और च्छे के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ सुनें अत्र सूरा महेश्वासा भीमार जुन समायुदे युजद्धानो ब्राटस्चे दुर्पदस्चे महारथ द्रस्ट के तूस्चे कितानह कास राजस्ववीरवान पर जितकुंति भोजस्चे सेब्वेस्चे नरपंगवा युदामन्युष्चे बिक्रांते उत्यमो जाजस्ववीरवन सौबद्ध्रो जुर्पद्यास्चे सर्वेवं मारता अर्थात अत्रसूरा मेश्वासा भीमार जुन समायुद है जिन से बान्ड चलाए जाते हैं अर्थात धनुस ऐसे बड़े बड़े धनुस जिन के पास हैं वे सभी महश्वास हैं तात पर यह है कि बड़े धनुसों पर बान्ड चड़ाने एवं प्रतंचा खींचने में बहुत बल लगता है जोर से खींच कर छोड़ा गया बान्ड विसेश मार करता है ऐसे बड़े बड़े धनुस पास में होने के कारण ये सभी अद्वत बलवान और सूर्वीर हैं ये मामूल योदा नहीं है युद्ध में ये भीम और अर्जुन के समान हैं अर्थात बल में ये भीम के समान और अस्तसस्त की कला में ये अर्जुन के समान हैं युजुधाना यानि के साथ्तिकी ने अर्जुन से अस्त्र सस्त्र की बिद्या सीखी थी, इसलिए भवान स्रीक्रस्न के द्वारा दुरियोधन को नायराणी सेना देने पर भी वो कृतग्य होकर अर्जुन के पक्ष में ही रहा, दुरियोधन के पक्ष में नहीं गया, दुरोणाचारी के मुन में अर्जुन के प्रती द्वेस भाव पैदा करने के लिए दुरियोधन महारतियों में सबसे पहले अर्जुन के से से युयुधान का नाम लेते हैं, तात्परी है कि इस अर्जुन को तो देखिए, इसने आपसे ही अस्तस्ति चलाना सीखा, और आपने अर्जुन को ये वर्दान भी दिया, कि संसार में तुमारी समान और कोई धनुर्धर न होगा, ऐसा प्रियत्न करूँगा, इस तरह आपने तो अपने अर्जुन पर इतना इसने रखा है, पर वह कृतग्न होकर आपके विपक्ष में लगने के लिए खड़ा है, जब कि अर्जुन सिस्यका युद्धान उसी के पक्ष में खड़ा है, युद्धान महावारत के युद्ध में नमर कर यादबों के आपसी युद्ध में मरे थे, विला टस्या, जिनके कारण हमारे पक्ष का बीज ससर्मा अपमानित किया गया, आपको सम्मोहन अस्त से मोहित होना पड़ा, और हम लोगों को भी जिसकी गाएं छोड़कर युद्ध से भागना पड़ा, वो राजा बिराट आपके प्रत्पक्ष में खड़ा है, राजा बिराट के साथ द्रोणाचारी का ऐसा कोई वेरभाव या दो इसबाब नहीं था, परंत दुरियोधन ये समस्ता है कि अगर युद्धान के बाद मैं दुरपत का नाम लूँ तो द्रोणाचारी के मन में ये वाबा सकता है, कि दुरियोधन पांडमों के विरुद में मेरे को उक्सा कर युद्ध के लिए विसेस्ता से प्रेड़ना कर रहा है, तथा, मेरे मन में पांडमों के प्रती विरुदा कर रहा है, इसलिए दुरियोधन दुरपत के नाम से पहले विराट का नाम लेता है, जिसे दुरणाचारी मेरी चाला की नसमस्ता के और विसेस्ता से युद्ध करें, राजा विराट, उत्तर, स्वेत और संख, नामक, तीनों पुत्रों सहथ, मावार के लिए दुम्हें मारे गए थे, दुरपत से मार था, आपने तो दुरपत को पहले की मत्रतायाद दलाई, पर उसने सभा में यहकर कर आपका अपमान किया कि मैं राजा हूँ, और तुम भिक्ष को अते मेरी तुमारी मित्रता कैसी, तता वेरवाव के कारण आपको मानने के लिए पुत्रों भी पहला किया, और वही मारती दुरपत आज आपके सामने लड़ने के लिए बिबख्च में खड़ा है, राजा दुरुपत युद्ध में दुरुणाचार के हाथों मारे गए थे, द्रस्ट के तु कितना मूर्ख है, कि जिसके पिता सिसुपाल को कर्सन ने भरी सवा मैं सुदर्सन चक्र से माट दाला था, उसी कर्सन के पक्ष में लरने के लिए खड़ा है, द्रस्ट के तु दुर्णाचार के हाथ से मारा गया था, चेकतान सबो यादव सेना तो हमारी ओर से लगने के लिए तैयार है और यह यादव चेकतान पंडवों की सेना में खड़ा है चेकतान दुर्यों धनके हाथ से मारा गया था कास राजस्य वीरवान यह कासी राज का बड़ाई सूर्वीर और मारतिय यह भी पंडवों की सेना में खड़ा है इसलिए आप साबदानी से युद्ध करना क्योंकि यह बड़ा प्राक्रमी हैं कासी राज महावारतिय यह मारे गए पुरुज तुकुंतिस भोजस्चा यद्यपी पुरुजित और कुंति भोज यह दोनों कुंति के भाई होने से हमारे और पांडवों के मामा हैं तता भी इनके मन में पक्षपात होने के कारण यह हमारी बिपक्ष में युद्ध करने के लिए खड़े हैं पुरुजित और कुंति भोज दोनों ही युद्ध में दुरुणाचार के हाथों मारे गए थे सेवेस्चा नरपोंगवा यह साइब्यो युद्धिस्टर जी के ससुर हैं यह मन्यसों में स्रेष्ट और बहुत बर्वान हैं परवार के नाते यह भी हमारा संबंदी हैं परण्त ये पान्यों के ही पक्ष में खड़े हैं पान्चाल देश के बडवान और वीर युद्ध युद्धा युद्धा मन्यू तता उंतमोजा मेरे वैरी अरजन के रत्के पईयों की रक्षा में नियुक्त किये गए हैं आप इनकी और भी नज़ा रखना। रात में सोते हुए दोनों को अस्वस्थामाने मार डाला था। सौबद्रा ये कृस्ण की बेहन सौबद्रा का पुत्र अविमन्यू है। ये बहुत सौबद्र है। इसने गरम में ही चक्रवियू भेजन की बिद्या सीखी थे। आता है। चक्रवियू रशिना के समय आप इसका ख्याल लगना। ये दुम्हें दूसासन के पुत्र द्वारा अन्याय पूर्वक सिर्परगदा का प्रहार करने से अविमन्यू मारे गे थे। द्रुबदे आश्य, युदिस्तर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेब। इन पांचों के द्वारा द्रोपती के गर्व से क्रम सह, प्रत्विंद्य, सुत्सोम, सुत्कर्मा, सतानिक और सुत्सेन पैदा हुए हैं। इन पांचों को आप देख लिजिए। द्रोपती ने भरी सवा में मेरी हसी उड़ा कर मेरे हिर्दय को जलाया है। उसी के इन पांचों पुत्रों को युद्ध में मार कर आप अपना बदला चुका है। सर्व एम महार था। ये सबके सब महार थी हैं जो सास्त्र और विद्या दोनों में प्रवीन हैं। और युद्ध में अकेले ही एक साथ दस अजार धनुर धारी युद्धाओं का संचालन कर सकता है। उस भी हिर पुर्ष को मार थी कहते हैं। ऐसे बहुत से मार थी पांडमों की सेना में हैं। दोस्तों आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सहयोग दें। मैं आपको हर एपिसोड में दो से तीन इस लोकों का अर्थ बहुत घुर भाव से बतांगा। आप द्यान देकर प्रेम से सुनें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और एक वार और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैए श्रीक्रिश्ना।